नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे Rajasthan police model paper part B के इम्पोर्टेंट तीस क्वेश्चनों के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है फर्स्ट हमारा, निम्न में से भारत की सुदूर दक्षिणतम भौगोलिक इकाई कौन सी है? ऑप्शन आपके सामने है कन्याकुमारी, निकोबार द्वीप समूह, रामेश्वरम, लक्षद्वीप। तो दोस्तों दो नंबर ऑप्शन निकोबार द्वीप समूह इसका राइट है आंसर है। निकोबार द्वीप समूह में स्थान है इंदिरा पॉइंट, जो कि भारत का दक्षिणतम स्थान है। और उत्तरी स्थान की बात करें तो वो है इंदिरा कोल, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। पूर्वी की बात करें तो वालांगू, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और पश्चिमी स्थान की बात करें तो है वो सरक्रिक, जो कि गुजरात राज्य में स्थित है। अगर भारत की मुख्य भूमि की बात करें तो दक्षिणतम स्थान है वो है कन्याकुमारी। दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलेगी। दूसरा प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय इस्पात नीति 2017 को मंजूरी दी थी, इसके तहत कब तक 30 करोड़ टन इस्पात निर्माण का लक्ष्य रखा गया है? ऑप्शन आपके सामने है 2030, 2040, 2020, 2025। तो दोस्तों इसका उत्तर है 2030। 2030 तक केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 30 करोड़ टन इस्पात निर्माण का लक्ष्य रखा है। क्वेश्चन नंबर तीन, उदासीन घोल का पीएच मान होता है। ऑप्शन है सात, चौदह, सात से अधिक, सात से कम। तो दोस्तों इसका उत्तर है सात। पीएच मान जब सात होता है तो उस घोल को कहते हैं उदासीन, अगर सात से अधिक होता है तो उसे कहते हैं क्षारीय, और सात से कम होता है तो उसे कहते हैं अम्लीय। क्वेश्चन नंबर चार है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था। ऑप्शन है लॉर्ड साइमन ने, जनरल डायर ने, कर्जन वाइली ने, रोलेट ने। तो दोस्तों इसका उत्तर है जनरल डायर ने। अगर क्वेश्चन आ जाए कि जल, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो दोस्तों आप इसका उत्तर होगा तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। इस कांड के बाद में महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद की उपाधि वापस लौटा दी थी, जो कि अंग्रेजों द्वारा दी गई थी। इसके साथ ही आप याद रखना, जमनालाल बजाज जो कि महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से प्रसिद्ध थे, इन्होंने भी राय बहादुर की उपाधि लौटा दी थी। और नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर ने भी सर की उपाधि है वो अंग्रेजों को पुनः लौटा दी थी। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ऑप्शन आपके सामने छह वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष। तो दोस्तों इसका उत्तर है पाँच वर्ष। आपसे क्वेश्चन है दोस्तों कि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? इसका उत्तर आप कमेंट में जरूर देवें।
सिक्स क्वेश्चन, किस रोग से ग्रसित बच्चों के लिए केंद्र सरकार ने स्ट्रॉबेरी संतरे की स्वाद वाली गोली पेश की है? ऑप्शन आपके सामने एनीमिया, सूखा, मलेरिया, टीबी। तो दोस्तों इसका उत्तर है टीबी। टीबी रोग से ग्रसित बच्चों के लिए सेंट्रल सरकार ने स्ट्रॉबेरी और स्ट्रॉबेरी और संतरे की स्वाद वाली गोली पेश की गई है। सातवां प्रश्न है, वर्ण अंधता वाले व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देगा। ऑप्शन आपके सामने नीला, पीला, बैंगनी, हरा। तो दोस्तों इसका उत्तर है हरा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि वर्ण अंधता वाले व्यक्ति को लाल रंग कैसा दिखाई देता है, तो इसका उत्तर होगा हरा। नौवां प्रश्न है, अर्थशास्त्र का लेखक समकालीन था। ऑप्शन आपके सामने है चंद्रगुप्त का, अशोक का, समुद्रगुप्त का या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का। तो दोस्तों इसका उत्तर है चंद्रगुप्त का। अर्थशास्त्र की रचना है वो कौटिल्य, जिनके जिसके अन्य नाम है विष्णुगुप्त और चाणक्य। अगर क्वेश्चन आ जाए कि अर्थशास्त्र जो रचना है इसकी विषय वस्तु क्या है, तो इसकी विषय वस्तु है वो राजनीतिक है। दसवां प्रश्न है, देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की गई? ऑप्शन आपके सामने है नौ अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को, चौदह दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को। दोस्तों इसका उत्तर है तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को देश में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। ग्यारहवां प्रश्न है, आनुवांशिकता के जनक कहे जाते हैं। ऑप्शन आपके सामने है खुराना, लेमार्क, डार्विन, मेंडल। तो दोस्तों इसका उत्तर है मेंडल, जिन्हें फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। बारहवां प्रश्न है, भारत में रेलगाड़ी सर्वप्रथम कब चली? भारत में रेलगाड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार एग्जाम में रिपीट होता रहता है। ऑप्शन आपके सामने अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, अठारह सौ चौपन ईस्वी में। तो दोस्तों इसका उत्तर है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। अगर आप इसकी डेट एक्यूरेट याद करना चाहते हो तो सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भारत में सर्वप्रथम जो रेल है वो मुंबई टू थाने के मध्य चली थी। जो इसकी कुल लंबाई आप याद कर सकते हैं, मुंबई टू थाने की 35 किलोमीटर तक ये रेलगाड़ी सर्वप्रथम है चलाई गई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक भारतीय राज्य तीन राष्ट्रों की, यहाँ पर दोस्तों अंतर्राज्य नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से लगा है। ऑप्शन आपके सामने है असम, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। तो दोस्तों इसका उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश है वो तीन राष्ट्रों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ है लगा हुआ है।
चौदहवां प्रश्न है, विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कहाँ आता है? ऑप्शन है फंडी की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, उत्तरी सागर में, कच्छ की खाड़ी में। तो दोस्तों इसका उत्तर है उत्तरी सागर में। दोस्तों ज्वार भाटा है पानी का ऊपर उठना तो ज्वार कहलाता है और वापस नीचे पड़ना भाटा कहलाता है। ये पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण ज्वार भाटा आता है, ये भी ध्यान रखना। पंद्रहवां प्रश्न है, हास्य गैस का रासायनिक नाम है। ऑप्शन आपके सामने है sulphur dioxide, nitric oxide, nitrous oxide, hydrogen chloride. तो दोस्तों इसका उत्तर है नाइट्रस ऑक्साइड। सत्रहवां क्वेश्चन है, देश में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई? ऑप्शन आपके सामने है 25 अगस्त 1975 को, 25 जून 1975 को, 27 मार्च 1977 को, 3 दिसंबर 1971 को। दोस्तों इसका उत्तर है 25 जून 1975 को देश में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की गई थी। अठारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी संग्रहण इकाई नहीं है? ऑप्शन आपके सामने monitor, compact disc, hard disk, floppy disk. तो दोस्तों इसका उत्तर है मॉनिटर। मॉनिटर संग्रहण इकाई नहीं है, बाकी सभी संग्रहण इकाइयाँ हैं। उन्नीसवां प्रश्न है, भारत के उत्तरी भाग में किस मिट्टी का विस्तार अधिकतम है? ऑप्शन आपके सामने काली, जलोढ़, लेटेराइट, लाल। तो दोस्तों इसका ऑप्शन सही है दो नंबर, जलोढ़ मिट्टी का विस्तार है वो अधिकतम है। बीसवां प्रश्न है, कोशिका में डीएनए क्या है? ऑप्शन आपके सामने कार्बोक्सिलिक अम्ल, वसीय अम्ल, एमिनो अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल। तो दोस्तों इसका उत्तर है न्यूक्लिक अम्ल। इक्कीसवां प्रश्न है, वर्षा की छोटी छोटी बूंदें गोल होती है किसके कारण? ऑप्शन आपके सामने है वाष्पन के कारण, ऊर्ध्वपातन के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, श्यानता के कारण। दोस्तों इसका उत्तर है पृष्ठ तनाव के कारण है वर्षा की छोटी छोटी बूंदें वो गोल होती है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। बाईसवां प्रश्न है, दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति थे। ऑप्शन आपके सामने है doctor S Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain, Ali Ahmed, V V Giri. तो दोस्तों इसका उत्तर है वीवी गिरी। जब भारत में दूसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल लगा उस समय राष्ट्रपति थे वीवी गिरी।
चौबीसवां क्वेश्चन है, किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? ऑप्शन आपके सामने गुरु अंगद देव, गुरु तेग बहादुर, गुरु रामदास, गुरु गोविंद सिंह। तो दोस्तों इसका उत्तर है गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है। पच्चीसवां प्रश्न है, जाति पांति पूछे नहीं कोई, हरि का भजे सो हरि का होई, ये पंक्तियां किसकी है? ऑप्शन आपके सामने कबीर, तुलसी, रामानंद, सूरदास। तो दोस्तों इसका उत्तर है रामानंद। छब्बीसवां प्रश्न है, मेंढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति होती है। ऑप्शन आपके सामने ब्रा, आंतरिक, ब्रा व आंतरिक दोनों, यह क्रिया होती ही नहीं है। तो दोस्तों इसका उत्तर है ब्राह। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई? ऑप्शन आपके सामने है अठारह सौ सतासी ईस्वी में, अठारह सौ पिचासी ईस्वी में, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में, उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में। तो दोस्तों इसका उत्तर है अठारह सौ पिचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी और इसके प्रथम अध्यक्ष थे वोमेश चंद्र बनर्जी और इसका प्रथम अधिवेशन मुंबई में हुआ था। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्न सूचियों के अंतर्गत किसमें शिक्षा आती है? ऑप्शन आपके सामने है स्थानीय सूची के अंतर्गत, राज्य सूची, समवर्ती सूची, केंद्रीय सूची। तो दोस्तों शिक्षा जो विषय है वो समवर्ती सूची के अंतर्गत है आता है। उनतीसवां प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शन आपके सामने है नेपाल, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो दोस्तों इसका उत्तर है भारत। यह घोषणा पर्यावरण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने की थी कि भारत है वो विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की मेजबानी करेगा। दोस्तों इसकी थीम याद रखना, बीट प्लास्टिक प्रदूषण, बीट है प्लास्टिक प्रदूषण इसकी थीम है। और विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को। तो यह पाँच जून को कार्यक्रम आयोजन किया जाएगा। और इसकी शुरुआत है विश्व पर्यावरण दिवस की तो उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा की गई थी। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में विनोद भट्ट का निधन हो गया, जिनका संबंध है? ऑप्शन आपके सामने चित्रकला, लेखक, कवि, वादक। तो दोस्तों इसका उत्तर है लेखक। और इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं भूल चूक लेनी देनी, सुना अनसुना। दोस्तों आपको video कैसा लगा तो इस video को शेयर जरूर करें अपने मित्रों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।